कोरोना महामारी के आंकड़े भले ही दिन ब दिन कम दिखाई दे रहे हो, लेकिन तीसरी लहर का संभावित खतरा अभी टला नहीं है। यही कारण है कि राज्य सरकार की ओर से दिए गए निर्देशों के अनुसार अधिक से अधिक लोगों का वैक्सीनेशन कराने की दिशा में मिशन कवच कुंडल शुरू किया जा रहा है। 14 अक्टूबर तक चलने वाले इस अभियान में केवल दो दिनों के भीतर ही इकतीस हजार सात सौ चौबीस लोगों को पहला और दूसरा डोज लगा दिया गया है। विशेष अभियान के लिए महानगर पालिका द्वारा विशेष टीमों को तैयार किया गया है, जिसमें प्रभाग स्तर पर स्वास्थ्य सेविका, नर्स, डॉक्टर्स, इंटर्न्स और स्वयंसेवी संस्थाओं की मदद ली जा रही है।
महानगर पालिका की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार मंगलवार को भी महानगर पालिका और सरकार के सभी वैक्सीन सेंटर पर 18 वर्ष से अधिक सभी वर्ग के लोगों को वैक्सीन उपलब्ध कराई जाएगी। राज्य सरकार से कोविशील्ड का पर्याप्त कोटा उपलब्ध कराया गया है, जिससे सुबह 10 से शाम 5 बजे तक निशुल्क कोविशील्ड उपलब्ध होगी। वैक्सीन के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन पद्धति से पंजीयन कराया जा सकेगा। इसके अलावा ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर पर भी 18 प्लस और 45 प्लस वर्ग के सभी लोगों को वैक्सीन दी जाएगी। इसके अलावा मेडिकल अस्पताल, डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अस्पताल, महल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इंदिरा गांधी अस्पताल, पांच पावली अस्पताल और दिघोरी स्थित प्रगति हॉल में कोवैक्सीन का टीका लगाया जाएगा।